Namaskar doston, देखिए आज मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। जैसे ये नाप का ब्लाउज़ है और हम जैसे ये नया ब्लाउज़ बना रहे हैं, ये इसका बैग है जो तैयार हो चुका है, ये आस्तीन है तैयार हो चुकी है। अब इसका शोल्डर जोड़ेंगे और शोल्डर जोड़ने के बाद आपको बताऊंगा कि सही fitting के लिए आपको साइड को किस प्रकार से बरोबर जॉइंट करना पड़ती है, साइड में जॉइंट करने में क्या-क्या ध्यान देना पड़ता है, ये सभी चीज़ें आज आपको इस video में देखने को मिलेंगे। और दोस्तों देखिए, video अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना। इसी प्रकार के कई video में आपके लिए नए-नए आइडिया मैं लाते रहता हूँ। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले ये रखेंगे हम बैग यहाँ पर, और देखिए हमको शोल्डर जो जोड़ना है ना, बिल्कुल आराम से जोड़ना है। देखिए ध्यान लगाकर ऐसे रखेंगे बरोबर। देखिए इसको ये जो जॉइंट आता है ना, इसको ऐसे मिला लेना है बरोबर। अगर ये इतना भी आगे हो गया तो हमारा पूरा शो बिगाड़ देगा, तो हमको ऐसे बरोबर मिलाना है। और इसको क्या करना है, इस तरफ से जॉइंट करना है। जिधर गला रहेगा ना हमारा, हमको बाहर नहीं दिखाना है। तो ऐसे आधा इंच का लगभग हमको यहाँ पर सिलाई लगाना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ रखा और ये आधा इंच की निशान लगा लिया। अब इस निशान को यहाँ रखना है, ऐसे दोनों को मिला लेना है और डायरेक्ट सिलाई चला देना है। ये देखिए इस प्रकार। अब ये जो हमने जॉइंट कर लिया, अब इसको ऐसे खोलेंगे और खोलने के बाद क्या है, इस प्रकार से रखेंगे यहाँ पर ऐसे, और इस पर एक चला देंगे हेम्बर वाली सिलाई। ये सिलाई ज़रूरी है चलाना, क्योंकि अगर हम ऐसा खुला छोड़ देंगे ना तो ये भाग हमेशा बाहर आ जाएगा। तो देखिए अब इसको कैसे जॉइंट करेंगे हम, ये जो निशान, ये जो कपड़ा है ना अंदर वाला, इसको ऐसे धकाएंगे और इसको ऐसे रखेंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए बरोबर, अगर फिनिशिंग चाहिए ना शोल्डर में तो इस प्रकार से आपको जोड़ना ही पड़ेगा। ये देखिए ऐसे, ठीक है। अब ये देखिए बिल्कुल मेरा फिनिशिंग के साथ जॉइंट हो गया है। ये देखिए यहाँ पर अगर इतना सा भी धागा रहेगा ना बाहर तो इसे कटिंग कर देना चाहिए, ठीक है। ये हो गया शोल्डर जॉइंट। इसी प्रकार से दूसरा शोल्डर भी जॉइंट करेंगे हम। अब देखिए क्या है, सबसे पहले अगर ब्लाउज़ की फिनिशिंग चाहिए तो हमको इस प्रकार से काम को करना चाहिए। ये देखिए यहाँ रखेंगे, ये देखिए ये सेंटर है हमारा, यहाँ से इसे रखेंगे। ये हुक की पट्टी है तो हुक की पट्टी सेंटर से मिलाकर ऐसे रखना है। और इसके बाद क्या करेंगे आप, एक ऐसे अल्पिन लेंगे, यहाँ पर लगा देंगे इस प्रकार से। अब ये इधर उधर सरकेगा नहीं, ठीक है। अब इस तरफ क्या करना है, ऐसे रखेंगे बरोबर, यहाँ पर इस भाग को ऐसे खींच लेना है थोड़ा सा ऐसे। और देखना क्या है हमको कि यहाँ पर ऊपर नीचे कितना हो रहा है। ये देखिए बैक का जॉइंट है जो हम कटिंग के वक्त लगाते हैं ना बैग में कुटका, तो यहाँ रखना है और इसे ऐसा रखना है इस भाग को। अब देखिए इसको पलटा के आपको दिखाता हूँ। ये रखा मैंने यहाँ पर और अब देखिए ये कितना बढ़ रहा है फ्रंट। फ्रंट हमारे पास जितना बढ़ रहा है, जैसे यहाँ से बढ़ रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस बैग को ऐसे हटाएंगे यहाँ पर और ये ऐसे हटा दिया और इसको देखिए ऐसे छट गया ये। अब देखिए इसको यहाँ रखेंगे ऐसे और देख लेंगे छट चुका है। अब क्या करना है, देखिए ये रखा मैंने इस तरफ वापस। इसी प्रकार से हम दूसरी तरफ का भी छटिंग करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ देखना है, ये हमारे पास मेजरमेंट का ब्लाउज है तो हमको इसी से नाप के पूरा ब्लाउज तो बनाना है, तो कैसे बनाएंगे, ये देखिए ऐसे रखेंगे यहाँ पर और इस तरफ कितना आ रहा है ये, ऐसे देखिए साधारण से खींच लीजिए हल्का सा, ऐसा नहीं कि बहुत ताकत लगाना है, हल्का सा जैसे कपड़ा में तनाव आता है उस प्रकार, ठीक है। कितना है, दस यानी टेन पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। तो टेन पॉइंट फाइव जीरो यहाँ पर नापेंगे हम इसे इस प्रकार, हल्का सा जैसे मैंने खींचा ना इसको भी ऐसे यहाँ पर, ठीक है। अब इस पर लगा देंगे हम यहाँ पर भी छटका, ठीक है। ये लगा दिया मैंने छटका इस पर भी, ठीक है। अब जो आस्तीन चढ़ाएंगे ना हम इस जगह से इस जगह तक, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ऐसे रखेंगे इस प्रकार से, देखिए ये से, और एक अल्पिन आप क्या कीजिए, जैसे आप नए नए हैं तो एक अल्पिन यहाँ पर और लगा दीजिए। ये लगा दिए हमने। अब इसे पलटा देते हैं और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ना इसे छटिंग कर लेंगे। ये बातें आपको समझ में आ गई है। अब मैं चाहता हूँ कि इसकी कमर नापे जाए। अब जैसे ये नाप का ब्लाउज है तो इसकी कमर हम नापेंगे। तो कमर नापने के लिए क्या करेंगे, इस प्रकार से हुक की पट्टी तरफ से रखेंगे टेप को। पहला हाथ रखेंगे हम कमर पर, दूसरा हाथ रखेंगे हम सेंटर पर, तीसरा हाथ रखेंगे हम इस तरफ की कमर पर, और चौथा रखेंगे हम हाई पट्टी को छोड़कर। ये हाई पट्टी है इसको छोड़कर। ये आ रहा है मेरा लगभग छत्तीस इंच आ रहा है, एक सेंटीमीटर कम है छत्तीस में, तो हम इसको छत्तीस का बनाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर इस जगह पर यहाँ रखा ऐसे, ये नौ पर एक निशान यहाँ लगा दिया। अब यही निशान को हम दोनों को नीचे भी उभार लेंगे। इस तरह से कमर को नाप लेना है, चेस्ट को नापना है। इसी तरह से दूसरी तरफ भी नाप लेंगे। बस इतना फ़र्क रखना है दूसरी तरफ कि ये जो हाई पट्टी है ना, ये वाली, ये आगे जाती है, यानी ये हुक पट्टी के नीचे। और यहाँ रखकर फिर इसको भी हम ऐसे नापते हैं। देखिए नौ इंच पर यहाँ पर रखा मैंने ऐसे, और नौ कहाँ आ रहा है, इस जगह पर, तो इस जगह पर नौ पर ये निशान लगा दिया। बस ये जो हाई पट्टी है ना इतनी एक्स्ट्रा, इसे बाहर निकाल देना है, ठीक। अब आप समझ गए होंगे। अब मैं आपको आस्तीन चढ़ाकर बताता हूँ और फिर साइड जोड़ना बताता हूँ कि किस प्रकार से आपकी साइड परफेक्ट आएगी। बिल्कुल सभी चीज़ें बराबर कैसे आती है ये मैंने आपको आइडिया आज दिया हुआ है, तो आप ध्यान रखेंगे और इसी प्रकार से आज के बाद ब्लाउज़ को ज्वाइंट करेंगे। अब देखिए ये सब तो हो गया। अब हमने जो आस्तीन कटिंग की है ना, इस आस्तीन को हम ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे पहले, और ये जो छटके हैं ना, इन छटकों पर मिलना चाहिए। अगर छटकों से बाहर गए तो आपका आर्म होल टाइट हो जाएगा, छटके से ज़्यादा अंदर आ गए तो आपका आर्म होल लूज हो जाएगा। तो हमें कोशिश करना है कि इस छटके से हमको आस्तीन चालू करना है और इस छटके पर आकर आस्तीन को ख़त्म करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम नाप कर देखेंगे पहले बैक तरफ से ऐसे हम एक आइडिया लगा लेते हैं पहले कि नाप लेना चाहिए ऐसे। ये देखिए बिल्कुल सेंटर पर है। फिर हम इस तरफ से नापेंगे यहाँ से ऐसे कर कर, ये देखिए बिल्कुल सेंटर से थोड़ा अंदर आ रहा है, ठीक है। तो ये क्यों आ रहा है चलिए मैं बताता हूँ। ये जो आस्तीन है ना, इसकी सिलाई रहेगी ना, इसको ऐसे तोड़ लेंगे, ये टूट चुकी है ना। यहाँ पर भी देख लेंगे, ऐसे हल्का से तोड़ेंगे, ज़्यादा नहीं खींचेंगे, नहीं तो ब्लाउज भी फट जाएगा। अब देखिए यहाँ रखा मैंने ऐसे, अब देखिए क्या हो गया, बरोबर से भी बाहर, जबकि बरोबर से कम आ रहा था, लेकिन सिलाई तोड़ी तो किधर हो गया, बाहर। अब देखिए इसको चढ़ाता हूँ मैं, यहाँ रखा मैंने ऐसे और इस पर लगाता हूँ मैं सिलाई। ये देखिए इस प्रकार ये सेंटर मेरा आ गया। सेंटर पर देखिए ये है मेरा सेंटर, तो इस सेंटर पर सेंटर आ गया यहाँ पर। अब क्या करना है, ये जो सिलाई है ना खींची हुई है तो हल्की सी ऐसे तोड़ देंगे, ठीक है। और देखिए मैंने ये जो बॉर्डर है ना इसको लगाना सिखाया है बहुत आसान तरीके के साथ कि इस बॉर्डर को आप किस प्रकार से ऐसी फिनिशिंग में लगा सकते हैं। तो वो वीडियो का लिंक जो है ना मैं आई बटन और डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। वो वीडियो मेरा है Parag Tailors चैनल पर, तो उसे ज़रूर देखिएगा। और ये आइडिया जो है ना बॉर्डर लगाने का डायरेक्ट गले पर, देखिए इधर भी फिनिशिंग से किस प्रकार से लगा सकते हैं आपको देखने को मिल सकता है। देखिए अब इसको हमने इस सिलाई को तोड़ ली हल्की सी, अब ये आस्तीन को हम चढ़ाएंगे।
ये देखिए हल्की सी बड़ी पड़ रही है तो इसे यहाँ पर ऐसे तोड़ लेंगे। तोड़ ली सिलाई को। अब देखिए फिर भी बड़ी पड़ रही तो हल्का सा इसको यहाँ पर नीचे जिराव देंगे। इसको जिराव बोलते हैं, दबाव बोलते हैं और कपड़े को धकाना भी बोल देते हैं। ठीक है, ये देखिए मैंने धका दिया और ये आ गया मेरा बिल्कुल बरोबर। इस तरफ भी देख लीजिए यहाँ निशान है मेरा, ठीक, और इस तरफ भी देख लीजिए यहाँ पर निशान है मेरा। ये छटका मिलना चाहिए, ये जो सेंटर है मिलना चाहिए और ये फ्रंट का जो है ना गड्ढा ये भी मिलना चाहिए। देखिए यहाँ पर और इस जगह पर, ठीक है। ये तीनों चीज़ मिलाकर अगर आप चढ़ाएंगे ना तो आपके आर्म होल में कभी भी फुलान झोल नहीं आएगा और बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा। कर लूँगा। ये देखिए ऐसे रखेंगे और इसे देखिए ये हाई पट्टी, ये हुक तो मैंने यहाँ पे जॉइंट करके रखा है, इसे छोड़ देते हैं। ये हाई पट्टी यहाँ रखा मैंने ऐसे, ठीक है, इस प्रकार से, और इसको यहाँ रखकर ऐसे सिलाई लगाना है। ये आधा हेम्बर की सिलाई लगाना है। जैसे ये देखिए यहाँ पर ये निशान है, इस निशान को यहाँ लाना है। हल्का सा बड़ा छोटा हो तो थोड़ा सा खींच लेना है कपड़े को ऐसे, और यहाँ पर देखिए ऐसे पकड़ लेना है, ध्यान से ऐसे पकड़ लेना है और इसको आप छोड़ना नहीं है जब तक ये सिलाई कंप्लीट नहीं होगी। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर मैंने उतार दिया। आस्तीन को अंडरग्राउंड नहीं करना है कभी भी, ठीक। अब ऐसे पलटाएंगे इसको, सीधा कर लेंगे इस तरफ, और देखिए यहाँ पर ये ऐसे रखकर यहाँ देखिए ये मैंने रखा, और ये जो कपड़ा है ना इसको पूरा ऐसा निकाल लेना है बरोबर, ताकि फिनिशिंग में दिखे, और सिलाई चला लीजिए। अब आस्तीन गुलाई नापना है यहाँ पर। ये आस्तीन की जो है, अगर आपके पास नाप का ब्लाउज है तो ऐसे रख लेंगे इस प्रकार। नाप का ब्लाउज नहीं है तो आप इस प्रकार से नाप लेंगे। ये कितनी आ रही है, चौदह इंच। यहाँ पर रखेंगे चौदह इंच और इसे जॉइंट कर देंगे। देखिए ये हल्का सा आगे पीछे दिख रहा है, इसको ऐसे मिलाएंगे बरोबर। यहाँ पर ये मिला लिया मैंने, और इस कपड़े को अगर आपने हल्का सा ऐसे खींच दिया तो ये बरोबर आ जाएगा। ये आ गया है ना। अब देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई है मेरी इस जगह पर, और यहाँ देखिए ये सिलाई है, निशान दिख रहा है, ये हल्का सा बाहर चले गया है, इतना है निशान, ठीक है, जो मेरा बैग में है। अब इसको ऐसे रख लेंगे बरोबर, और यहाँ से देखिए ऐसे निशान को ऐसे मिला लेंगे। अब आ जाएगी बिल्कुल सिलाई सीधी। अब ये हाथ है ना अपने ऐसे रखना है, कपड़े को बरोबर जमा कर ऐसे हो गया। अब ये देखिए ये भी हो गया। देखिए इस प्रकार से अगर अपन जोड़ते हैं ना आस्तीन फिटिंग साइड की, तो आपके ब्लाउज़ में जैसा मैंने बताया है वैसी फिनिशिंग दिखेगी हमेशा। और अगर आप इस प्रकार से नहीं जोड़ते हैं, कहीं आस्तीन बाहर, कहीं बैक बाहर, कहीं फ्रंट बाहर, तो फिर आपका ब्लाउज़ वैसे ही बनेगा जैसे आप बनाते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो आपको अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना। और देखिए ये ऐसे सीधी सिलाई दिखती है।